Hi viewers, welcome back to my YouTube channel kitchen world seven eight six. आज की हमारी रेसिपी है potato bites या पोटैटो क्रिस्पी स्नैक्स भी हम इसको कह सकते हैं। सबसे पहले दो चम्मच तेल को गरम करेंगे और उसके अंदर एक चम्मच फाइनली चॉप्ड बारीक कटा हुआ लहसुन हम उसमें डालेंगे। इसे कुछ सेकंड्स तक धीमी आंच पर फ्राई करेंगे। ये गोल्डन होने लगा है। जब ये लाइट गोल्डन हो जाए, हल्का सुनहरा हो जाए तो इसके अंदर आधा चम्मच हम कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। एक बाउल इसमें हम पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। इस पानी में एक उबाल आने तक इंतज़ार करेंगे। उबाल आ चुका है। इस उबलते हुए पानी में एक बाउल, एक कटोरी के करीब चावल का आटा डाल देंगे। इसे धीमी आंच पर अच्छी तरह से मिलाते हुए पकाएंगे। पानी राइस फ्लोर ने एब्जॉर्ब कर लिया है, खुश्क कर लिया है। बहुत अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। और अब फ्लेम ऑफ कर देंगे। इस मिक्सचर को एक दूसरे बर्तन में पलट लेंगे। पाँच मिनट तक इसको ठंडा होने देंगे। चार छोटे उबले हुए आलू लेंगे और इनको कद्दूकस में कस लेंगे और इस मिक्सचर में मिला देंगे। आधा चम्मच या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें साल्ट डालेंगे और इसको बहुत अच्छे तरीके से मिला लेंगे। अब दो चम्मच मैदा इसमें डालेंगे और इसको भी बहुत अच्छी तरह से मिला लेंगे। एक चम्मच तेल इसमें डालकर इसको अच्छे से आटे की तरह से गूंद लेंगे, जिससे ये चिपके नहीं। और ये हमारा डब तैयार हो चुका है। अब इसको हम तीन बराबर हिस्सों में बांट लेंगे और एक हिस्से को हाथ पर तेल लगाकर ऐसे हम इसको रोल करेंगे।
और बराबर बराबर हिस्सों में इसके बाइट्स कट कर लेंगे। इन बाइट्स को आप एक हफ्ते के लिए फ्रीज़र में एयर टाइट कंटेनर में पैक करके सेव कर सकते हैं। और ये सभी बाइट्स एक तरीके से ही काटी जाएंगी। और अब इन्हें हम गरम तेल में तल लेते हैं। इनको हम मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे। सभी तरफ से बराबर से अच्छी तरह से ये तले जाने चाहिए। ये गोल्डन हो चुके हैं। और ये तले जा चुके हैं। इन्हें अब हम तेल से बाहर निकाल लेते हैं। इन्हें हम एक टिश्यू पेपर पर रख लेंगे जिससे एक्स्ट्रा ऑयल हट जाए। और ये सभी बाइट्स हमारे फ्राई हो चुके हैं। अपनी मनपसंद चटनी के साथ इनको सर्व कीजिए एंड एंजॉय कीजिए। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.